गरीब सहेलियों का नया साल। दीप्ति और दीपाली दो सहेलियां हैं। दोनों बहुत ही गरीब हैं। नया साल आने वाला है। दीप्ति और दीपाली भी अमीरों की तरह बहुत धूमधाम से नया साल मनाना चाहती हैं, लेकिन क्या ऐसा हो पाएगा? क्या दीप्ति और दीपाली भी नया साल मना पाएंगी? जानने के लिए देखते हैं गरीब सहेलियों का नया साल। बारह साल की दीप्ति और ग्यारह साल की दीपाली दोनों पक्की सहेलियां हैं। दोनों हमेशा एक साथ सारे काम करती, एक साथ खेलती, एक साथ घूमती और एक साथ खाती पीती थीं। दोनों के माता पिता बहुत ही गरीब हैं, लेकिन दीप्ति और दीपाली हर हाल में खुश रहती हैं। दोनों की गरीबी कभी उनकी खुशियों के आड़े नहीं आई। दीप्ति के पापा रिक्शा चलाते थे तो दीपाली के पापा एक मजदूर थे। ऐसे में दोनों के माता पिता उनकी जरूरतें भी पूरी नहीं कर पाते थे। लेकिन दोनों सहेलियां बहुत समझदार भी थीं। वे दोनों अपने माता पिता से कभी किसी चीज की डिमांड नहीं करती। जो रूखा सूखा मिल जाता उसी में संतोष कर लेती। एक दिन दोनों सहेलियां सड़क के किनारे खेल रही थीं। तभी उन्होंने देखा कि कुछ लोग सड़क के किनारे कुछ बेच रहे थे। दीपाली, देख वहां सड़क के किनारे कोई कुछ बेच रहा है। दीप्ति और दीपाली दोनों ने वहां जाकर देखा। दीप्ति देख, ये तो नए साल की सजावट के सामान है। इन सभी सामान से लोग नए साल पर अपने अपने घरों को सजाते हैं। दीपाली, काश हम भी नए साल पर अपने अपने घरों को सजा सकते और हम भी दूसरों की तरह धूमधाम से नया साल मना सकते। तुझे पता तो है दीप्ति, हमारे माता पिता कितने गरीब हैं। हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं कि हम अमीरों की तरह नया साल मना सकें, नए साल पर नए कपड़े पहन सकें और अच्छा अच्छा खाना खा सकें। हमारे लिए तो हर दिन एक जैसा होता है, चाहे वो नए साल का पहला दिन ही क्यों ना हो। हाँ दीपाली, लेकिन क्या कुछ ऐसा नहीं हो सकता कि हम अमीर हो जाएं और नए साल पर हम अपने अपने घरों में पार्टियां करें? मेरी बहुत इच्छा है कि मैं भी नए साल पर सुंदर सी ड्रेस पहनूं और खूब मस्ती करूं। हम्म, हम लोग बहुत गरीब हैं। हमारे माता पिता दिन रात बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन उनके पास पहनने के लिए अच्छे कपड़े भी नहीं हैं। उम्म, क्यों ना इस बार नए साल पर हम दोनों अपने माता पिता के लिए कुछ अच्छा गिफ्ट लेकर आएं। इससे उन्हें बहुत खुशी होगी। लेकिन हम दोनों के पास गिफ्ट खरीदने के लिए पैसे कहाँ से आएंगे? दीप्ति, हम दोनों सारा दिन यूं ही सड़कों पर खेलते रहते हैं। क्यों ना हम दोनों कुछ काम कर लें? लेकिन इस बारे में हम अपने माता पिता को कुछ नहीं बताएंगे।
ठीक है, लेकिन हम काम क्या करेंगे? हम दोनों घर घर जाकर लोगों से काम मांगेंगे। हमें कुछ ना कुछ काम जरूर मिल जाएगा। अभी नया साल आने में कुछ दिन बाकी है, तब तक हम कुछ पैसे जोड़ लेंगे। ठीक है दीपाली, अब हम दोनों को काम की तलाश में निकलना चाहिए। इस तरह से बातें करके दोनों सहेलियां काम की तलाश में निकल जाती हैं और दोनों घर घर जाकर काम मांगने लगती हैं। उन दोनों ने एक घर का दरवाजा खटखटाया, तभी एक बूढ़ी अम्मा ने दरवाजा खोला। कौन हो तुम दोनों? हम दोनों काम की तलाश कर रहे हैं। क्या आपके घर में हमारे लिए कोई काम है? अच्छा, क्या काम कर सकती हो तुम दोनों? आ, हम आपके घर का सारा काम कर देंगे, झाड़ू पोछा बर्तन। ठीक है, लेकिन मैं तुम दोनों में से किसी एक को ही काम पर रखूंगी। अम्मा, आप हम दोनों को काम पर रख लो और आधे आधे पैसे हमें दे देना, लेकिन हमें रोज थोड़ा थोड़ा पैसा चाहिए। ठीक है, तो फिर तुम दोनों काम पर लग जाओ। बस फिर क्या था, दीपाली और दीप्ति बूढ़ी अम्मा के घर का सारा काम करने लगती हैं। दोनों सहेलियों ने मिलकर कुछ ही देर में घर का सारा काम कर दिया। बूढ़ी अम्मा ने दोनों को पचास पचास रुपए दिए। इस तरह से दीपाली और दीप्ति रोज बूढ़ी अम्मा के घर जाती और बूढ़ी अम्मा के घर का सारा काम करती। बूढ़ी अम्मा उन्हें रोज पचास पचास रुपए दे देती। दीपाली और दीप्ति ने उन पैसों को एक मिट्टी के गुल्लक में जमा करना शुरू कर दिया। एक दिन जब दीपाली और दीप्ति काम पर पहुंची तो बूढ़ी अम्मा बहुत बीमार थी। वो ठीक से चल भी नहीं पा रही थी। अम्मा, आपकी तबीयत तो बहुत खराब है, आपको तो तेज बुखार है। अम्मा, आप इस घर में अकेले क्यों रहती हो? आपके बच्चे कहाँ रहते हैं? मुझ बुढ़िया के पास कौन रहेगा बेटी? बेटे और बहू ने मुझे यहाँ अकेला छोड़ दिया है। वे दोनों विदेश में रहते हैं, कभी मेरी सुध भी नहीं लेते। अम्मा, आप फिक्र मत करो, हम दोनों सहेलियां आपकी पूरी देखभाल करेंगे। दीपाली और दीप्ति ने डॉक्टर को बुलाकर अम्मा का चेकअप करवाया।
इन्हें ठंड लग गई है। इनका बहुत ख्याल रखना पड़ेगा। इनकी उम्र बहुत हो चुकी है और ऐसे में इनका खास ख्याल नहीं रखा गया तो इन्हें निमोनिया भी हो सकता है।
नहीं नहीं डॉक्टर साहब, हम इनका बहुत ख्याल रखेंगे।
मैं कुछ दवाइयां लिख देता हूँ, इन्हें समय समय पर खिलाते रहना होगा।
दीप्ति और दीपाली ने बूढ़ी अम्मा का बहुत ख्याल रखा। अम्मा, मैं आपके लिए गर्म पानी लाई हूँ, आप गर्म पानी से ये दवाई खा लो।
बूढ़ी अम्मा को दवाई खिलाकर दीप्ति ने गरम तेल से अम्मा की खूब मालिश की और दीपाली ने अम्मा के लिए गरम गरम खाना बनाकर उन्हें अपने हाथों से खाना खिलाया। जुग जुग जियो मेरी बच्चियों, तुम दोनों आज यहाँ नहीं होती तो न जाने मेरा क्या होता। मैं तो शायद मर ही गई होती। ऐसा मत कहो अम्मा, जिसका कोई नहीं होता उसका भगवान होता है, और हम दोनों तो हैं आपके साथ। हम दोनों हमेशा इसी तरह से आपकी सेवा करेंगे। हाँ अम्मा, देखना आपको कुछ नहीं होगा। इस तरह से दोनों गरीब सहेलियों ने बूढ़ी अम्मा की बहुत सेवा की। उस दिन दीप्ति और दीपाली को घर आने में बहुत देर हो चुकी थी। दोनों के माता पिता ने दोनों को खूब डांट भी पिलाई, लेकिन फिर भी दोनों ने अपने अपने माता पिता को कुछ नहीं बताया। दीपाली, आज मम्मी पापा ने मुझे बहुत डांटा, घर आने में देर हो गई थी ना इसलिए। हाँ, डांट तो मुझे भी पड़ी है, लेकिन हमने अभी उन्हें सब कुछ बता दिया तो हमारा उन्हें नए साल पर सरप्राइज गिफ्ट देने का प्लान खराब हो जाएगा और फिर वो हमें बूढ़ी अम्मा के घर पर काम भी नहीं करने देंगे। और बूढ़ी अम्मा को इस वक्त हमारी बहुत ज़रूरत है, हम इस समय उन्हें अकेला नहीं छोड़ सकते। इस तरह से दोनों गरीब सहेलियां अपने अपने घरों में कुछ नहीं बताती हैं और रोज बूढ़ी अम्मा के घर जाकर बूढ़ी अम्मा की बहुत सेवा करती। अब बूढ़ी अम्मा को नहलाना, खिलाना, बाजार से उनके घर का सामान लाना, सारे काम दीप्ति और दीपाली करने लगी। एक दिन, दीपाली, कल नया साल आने वाला है, हमें अपने अपने माता पिता के लिए खरीदारी कर लेनी चाहिए। हाँ, हमें अपने अपने गुल्लक को तोड़कर देखना होगा कि उसमें कितने पैसे हैं। उस दिन दीप्ति और दीपाली दोनों गरीब सहेलियों ने अपने अपने गुल्लक को तोड़कर देखा तो दोनों के गुल्लक में सिर्फ पांच सौ रुपए थे। दीपाली, मेरे गुल्लक में तो बहुत कम पैसे हैं, सिर्फ पाँच सौ रुपए में पापा और मम्मी दोनों के लिए कपड़े नहीं आ पाएंगे और ना ही घर सजाने का सामान ही आ पाएगा। हाँ दीप्ति, मेरे गुल्लक में भी सिर्फ पाँच सौ रुपए हैं। इतने कम पैसों में हम दोनों नया साल कैसे मना पाएंगे और अपने अपने माता पिता को सरप्राइज गिफ्ट भी नहीं दे पाएंगे। दीप्ति, क्यों ना आज हम दोनों बूढ़ी अम्मा से कुछ पैसे ज्यादा मांग लें? नहीं दीपाली, अगर हम बूढ़ी अम्मा से ज्यादा पैसे मांगेंगे तो उन्हें लगेगा कि हम दोनों पैसों के लालच में उनकी सेवा कर रहे थे। हम्म, ठीक है, तो हम इतने पैसों में ही कोई छोटा सा गिफ्ट खरीद कर मम्मी पापा को दे देंगे। ठीक है, हमारे पास कोई और रास्ता भी तो नहीं है। उस दिन दोनों गरीब सहेलियां उदास मन से बूढ़ी अम्मा के घर काम करने गईं। उन्हें देखकर बूढ़ी अम्मा ने कहा, क्या बात है मेरी बच्चियों, आज तुम दोनों के चेहरे पर ये उदासी कैसी? कुछ नहीं अम्मा, कल नया साल आने वाला है, लेकिन हमारे पास नया साल मनाने के लिए कुछ भी नहीं है। हमारी गरीबी हमें नया साल मनाने की इजाज़त नहीं देती। मेरी बच्चियों, तुम दोनों बहुत अच्छी लड़कियाँ हो। तुम दोनों ने बिना किसी लालच के सच्चे मन से मेरी बहुत देखभाल की है। तुम दोनों के कारण मैं अब ठीक हो चुकी हूँ और मैं तुम दोनों को नए साल का तोहफा देना चाहती हूँ, जिससे तुम दोनों भी बहुत धूमधाम से नया साल मना सकोगी। कैसा तोहफा अम्मा? दीपाली के इतना कहते ही बूढ़ी अम्मा एक जवान और खूबसूरत परी में बदल गई। अपने सामने एक परी को देखकर दीप्ति और दीपाली दोनों हैरान रह गई। हाँ, ये कैसे हो सकता है? तभी उस परी ने कहा, दीप्ति और दीपाली, मैं सोना परी हूँ। मुझे एक साधु महात्मा ने बुढ़िया होकर पृथ्वी पर रहने का श्राप दिया था। एक दिन मैं परिलोक से पृथ्वी पर आई और एक बूढ़े साधु को देखकर उनके बुढ़ापे का मज़ाक उड़ाने लगी। तभी उन्होंने मुझे बूढ़ी औरत बन जाने का श्राप दिया था। जब मैंने साधु महात्मा से माफ़ी मांगी, तब उन्होंने कहा कि जब कोई निस्वार्थ भावना से तुम्हारी सेवा करेगा, तब तुम अपने असली रूप में आ जाओगी। और तुम दोनों सहेलियों ने निस्वार्थ भावना से मेरी बहुत सेवा की है। तुम दोनों के कारण मैं अब श्राप से मुक्त हो गई हूँ और अब मैं अपने परिलोक जा सकती हूँ। बदले में मैं तुम दोनों के लिए अपना ये घर और ढेर सारा धन दौलत छोड़कर जा रही हूँ। इन पैसों से तुम दोनों अपनी गरीबी दूर कर सकती हो। सोना परी की बात सुनकर दीप्ति और दीपाली दोनों बहुत खुश हो गईं। सोना परी वापस अपने परिलोक चली गई। दीपाली, सोना परी का घर तो बहुत बड़ा है और इतने सारे रुपए, हमें चलकर अपने अपने माता पिता को सारी बात बतानी चाहिए। हाँ दीप्ति, और अब हम इसी घर में रहेंगे और नए साल की खूब मस्ती करेंगे। दीप्ति और दीपाली दोनों गरीब सहेलियाँ उसी वक्त नाचती गाती अपने घर गईं और अपने अपने माता पिता को सारी बात बताई। दोनों की बातें सुनकर उनके माता पिता सोना परी के घर आए और सोना परी का घर और धन दौलत देखकर बहुत खुश हो गए।
दीपाली बेटा, तुमने और दीप्ति ने बहुत नेक काम किया है, जिसके बदले में भगवान ने तुम दोनों को यह तोहफा दिया है। हाँ दीप्ति बेटा, हम तो अपनी पूरी ज़िंदगी मेहनत करने के बाद भी इतना बड़ा घर नहीं बना सकते थे। तुम दोनों की मेहनत के कारण आज हमें रहने के लिए घर मिल गया है और रुपए पैसे भी मिल गए। अब हम सबकी गरीबी दूर हो जाएगी, हम सारे कर्जे भी चुका देंगे।
और इस तरह से दीपाली और दीप्ति का परिवार सब एक साथ सोना परी के बड़े से घर में रहने लगता है।
सोना परी के दिए हुए पैसों से उन लोगों ने अपने घर को खूब सजाया और नया साल बड़े ही धूमधाम से मनाया। सबने नए नए कपड़े पहने और अच्छा अच्छा खाना खाया और मन ही मन सोना परी को धन्यवाद किया। दीप्ति और दीपाली दोनों सहेलियों के माता पिता ने कुछ पैसे लगाकर अपनी बड़ी सी दुकान भी खोल ली, जिसमें ढेर सारे गिफ्ट के सामान बिकते थे और इस तरह से दोनों गरीब सहेलियां अमीर बन गईं।